Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने price determination and simple application chapter को आगे बढ़ाएंगे। आज इसमें हम एक नया इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे जो कि हमारे एग्जाम में आता है और जो कि बहुत आसान है। अगर आप ये अपने नॉर्मल रूटीन में देखोगे ना तो ये सारी चीज़ें आपके आसपास प्रैक्टिकली हो रही हैं। सो आज उसी चीज़ को हम समझने वाले हैं कि जो इफेक्ट आता है, effect of change in demand and supply on market equilibrium, यानी कि अगर मार्केट में इक्विलिब्रियम की स्थिति है और उस समय पर अगर डिमांड और सप्लाई में फ़र्क आता है तो हमारे प्राइस में और क्वांटिटी में क्या चेंजेस आते हैं। तो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और आप अपने डाउट अगर किसी भी सब्जेक्ट को लेकर है, चाहे वो Economics है, बिजनेस है और Accounts है, तो आप इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey, वहां पर पूछ सकते हो। अब हम बढ़ते हैं गाइस अपने टॉपिक की ओर, जहां पर हमें मार्केट इक्विलिब्रियम अगर अटेन हो रखा है और उस समय पर कोई चेंज आता है तो कैसे प्राइस और क्वांटिटी में चेंज आता है। सो गाइस इससे पहले वाली वीडियो में मैंने मार्केट इक्विलिब्रियम को प्रैक्टिकली यानी कि टेबल के थ्रू, ग्राफ के थ्रू समझाया है। इस वाली वीडियो में हम लोग उसको थोड़ा सा ब्रीफ छोटे उसमें समझेंगे। मार्केट इक्विलिब्रियम कहते किसे है। देखो यहाँ पर हमारा प्राइस होता है, यहाँ पर हमारी क्वांटिटी डिमांडेड एंड सप्लाई होती है, राइट। अब आपको पता है कि डिमांड कर्व कुछ इस तरीके से होता है क्योंकि उसका प्राइस के साथ नेगेटिव रिलेशन है। अगर प्राइस ज़्यादा है तो डिमांड कम होगी, प्राइस कम है तो डिमांड ज़्यादा होगी, राइट। और सप्लाई कर्व कैसा होता है? सप्लाई कर्व कुछ इस तरीके का होता है जिसका प्राइस के साथ पॉजिटिव रिलेशन होता है। अगर हमारे प्राइसेस ज़्यादा होंगे तो सप्लाई भी ज़्यादा होगी, प्राइस कम होंगे तो सप्लाई भी कम होगी, राइट। तो अगर मैं इस कर्व को दोबारा से बनाऊं तो हमारा डिमांड कर्व कुछ इस तरीके से होता है, सप्लाई कर्व इस तरीके से होता है। ये जो होती है हमारी इक्विलिब्रियम क्वांटिटी होती है और ये हमारा इक्विलिब्रियम प्राइस होता है। अब अगर हमारे डिमांड या सप्लाई में चेंजेस आते हैं तो हमारे मार्केट इक्विलिब्रियम में क्या चेंज आएगा वो हम देखेंगे। तो आपकी बुक में गाइस ये ये चेंजेस के ऊपर पूरे पूरे स्टडी है। Like change in demand, demand में चेंज आए तो डिमांड में दो तरीके का चेंज हो सकता है, डिमांड बढ़ेगी या कम होगी। सप्लाई में चेंज क्या होगा, सप्लाई बढ़ेगी या कम होगी, या फिर दोनों में इकट्ठा चेंज आए, सप्लाई में भी चेंज आ रहा है, डिमांड में भी। तो ये केसेस और ये कुछ केसेस अभी हम समझेंगे, मतलब सारा समझेंगे, बट सबसे पहले आसान से स्टार्ट करते हैं। आसान बोले तो सिर्फ एक चीज में चेंज आना। तो यहाँ पर हम लोग एक नया कर्व, मतलब एक नया ग्राफ बनाते हैं।
राइट। अब देखो यहाँ पर आपके प्राइस है, यहाँ पर आपकी क्वांटिटी है, डिमांड कर्व ये है, सप्लाई कर्व ये है, जिसे हम डी डी और एस एस से डिनोट करेंगे। ये X axis, Y axis, zero, ये सब चीज़ें आपको लिखनी होंगी। अब देखो डिमांड में चेंज आया, डिमांड बढ़ गई, तो देखो डिमांड जब बढ़ती है तो कर्व हमारा राइटवर्ड शिफ्ट होता है, राइट। यानी कि डिमांड जो है वो अब उतने प्राइस पर बढ़ चुकी है। पहले हमारा इक्विलिब्रियम क्वांटिटी क्यू था और प्राइस पी था, यानी कि इस केस में इक्विलिब्रियम के केस में हमारे डिमांड सप्लाई के बराबर था, बट अचानक से डिमांड बढ़ जाती है, जैसे कि नवरात्रों में आलू की बढ़ जाती है, टमाटर की बढ़ जाती है, राइट। तो ऐसे केस में डिमांड का हमारा नया D one D one shift हो जाएगा राइटवर्ड, क्योंकि डिमांड बढ़ चुकी है। क्वांटिटी जो पहले क्यू थी now it will be Q one. Market में लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं, लेकिन सप्लाई में क्या होगा, सप्लाई बढ़ेगी लेकिन प्राइस को साथ लेके बढ़ेगी, तो प्राइस जो हो जाएगा नया वो पी वन हो जाएगा, क्योंकि डी वन एस को सप्लाई में कोई चेंज नहीं आया था, एस को कट कर रहा है कहाँ पर, इधर। तो इस केस में जो प्राइस हमारा न्यू जनरेट होगा वो पी वन होगा और नई क्वांटिटी हमारी क्यू वन होगी, ठीक है। New equilibrium will be E one, जो कि पहले ई था। तो ये चेंजेस आएंगे। अब इसी तरीके से अगर ऐसा होता कि हमारा ये डिमांड कर्व है, ये सप्लाई कर्व है और अब हमारी डिमांड कम हो जाए, जैसे कि नवरात्रों में प्याज की, तो अगर डिमांड कम होगी तो वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, राइट। अब पहले तो यहाँ पर हमारा इक्विलिब्रियम था, ये हमारा प्राइस था, ये हमारी क्वांटिटी थी, लेकिन अब जो होगा गाइस वो हमारे एस को यहाँ कट कर रहा है। तो किसी भी चीज़ की डिमांड अगर आप बताओ मार्केट में कम होती है तो उसकी क्वांटिटी ज़्यादा बिकेगी, कम कम बिकेगी ना, प्राइस क्या होगा, सस्ता हो जाएगा वो सामान, क्योंकि डिमांड ही नहीं है, बेचने वाले बैठे हैं लेकिन उस चीज़ की डिमांड नहीं है। तो ये तो डिमांड का इफेक्ट आया, ठीक है। जो डिमांड का इफेक्ट हमारे सप्लाई पे पड़ा वो हमने यहाँ पर शो किया। ऐसे ही आपको अपने एग्जाम में शो करना होता है। इसी तरीके से अब हम सप्लाई का इफेक्ट देखते हैं। समझ आ रहा है ना, लाइक एक इजी सा कंसेप्ट है, सिर्फ आपको ग्राफ आने चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पे कर्व बनाऊं, ये डिमांड है, ये सप्लाई है, राइट। अब हमारी सप्लाई अगर बढ़ जाती है तो वो राइटवर्ड शिफ्ट होगी, न्यू कर्व एस वन हो जाएगा। तो पहले अगर हमारा ये इक्विलिब्रियम पॉइंट था, ये प्राइस था, ये क्वांटिटी थी, तो नाउ ये हमारे डिमांड को यहाँ कट कर रहा है, सप्लाई बढ़ गई, मतलब मार्केट में ज़्यादा चीज़ आ रही है, क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, लेकिन ज़्यादा चीज़ आते ही डिमांड क्या हो गई, डिमांड तो कम थी, तो प्राइजेस डाउन चले जाएंगे। यानी कि मार्केट में जब बहुत सारे टमाटर आ जाते हैं लेकिन खरीदेंगे बंदे कितने खरीद लेंगे, तो उस केस में प्राइजेस बड़ा सस्ता हो जाता है। लेकिन अगर मैं इसका अपोजिट बताऊँ गाइस, तो डिमांड और सप्लाई है, अगर सप्लाई कम हो जाती है, जैसे टमाटर कई बार बीच में इतने महंगे हो जाते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड को हमारा कर्व शिफ्ट हो जाता है। अब ऐसे केस में जो पहले क्वांटिटी थी, अब की न्यू क्वांटिटी कम हो गई क्योंकि आई नहीं रही मार्केट में, है ना। पहले प्राइस इतना था लेकिन न्यू प्राइस जो वो डिमांड को कट कर रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर प्राइस है ज़्यादा। तो आपको पता है जब चीज़ कम हो जाएगी सप्लाई तो महंगी होनी लाजमी है, ठीक है। अगर एक दुकान पर आप सामान लेने गए, वहाँ पे 20 लोग खड़े हैं और सामान सिर्फ दो है, तो हर एक बंदा ज़्यादा पे करने को रेडी रहेगा। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे हमें कर्व में दिखानी है, जिसके लिए आपको महत्वपूर्ण क्या है, यानी कि इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको ये पता होना चाहिए कि बढ़ते वक्त राइटवर्ड शिफ्ट होता है, चाहे वो डिमांड कर्व है चाहे वो सप्लाई है, क्योंकि क्वांटिटी इंक्रीज हो जाती है। कम होते वक्त वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट होता है क्योंकि क्वांटिटी कम हो जाती है, ठीक है। तो ये हमने अभी change in demand and change in supply देखा, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, जो कि बहुत आसान टॉपिक है। अब इसके बाद गाइज हम देखेंगे जब दोनों में चेंज आता है, दोनों में जब चेंज आएगा यानी कि डिमांड में भी और सप्लाई में भी, तो कैसे चेंज आ सकते हैं। देखो हो सकता है दोनों बढ़े, डिमांड भी बढ़े सप्लाई भी, हो सकता है दोनों कम हो, हो सकता है एक कम हो दूसरा बढ़े, हो सकता है एक बढ़े दूसरा कम, तो ये हो सकता है। तो सबसे पहले सिंपल केस समझते हैं। आपको मेनली ये डीडी की लाइन खींचनी आनी चाहिए और एसएस की। ये आपकी क्वांटिटी, ये आपका प्राइस हो गया, ये आपका इक्विलिब्रियम पॉइंट। अब दोनों में फर्क आ रहा है, ठीक है, तो वो आपको बताएंगे दोनों में कैसा फर्क आ रहा है। अगर मैं कहती हूँ कि दोनों बढ़ रहे हैं और इक्वल अमाउंट से, यानी कि ये भी 20 यूनिट से बढ़ा और ये भी 20 यूनिट से बढ़ा, तो ऐसे केस में डिमांड कर्व जो शिफ्ट हुआ वो राइटवर्ड शिफ्ट हुआ। अब इसके बीच का जो डिफरेंस है 20 यूनिट का, वही हमें इधर का डिफरेंस भी लेना है। तो आप अपने स्केल से नाप सकते हो कि आपका जो डिफरेंस होना चाहिए वो सेम होना चाहिए, तभी आंसर सही आएगा, तभी आपका ग्राफ सही बनेगा। तो अब हमने ने इक्वल उस अमाउंट से यहाँ पर चेंजेस करे, ठीक है। अब ऐसे केस में अगर आपका सही एकदम बनता है तो देखो जो हमारा प्राइस इस केस में यहाँ था, ये ऊपर को चली गई लाइन, सॉरी, ठीक है, तो अभी भी प्राइस वही रहेगा बट क्वांटिटी चेंज हो जाएगी, यानी कि उसने एक दूसरे कर्व को इस जगह काटा कि हमारी क्वांटिटी में कोई फर्क, प्राइस में कोई फर्क नहीं आया, क्योंकि अगर कोई चीज़ की डिमांड बढ़ी तो सप्लाई भी बढ़ गई, तो चीज़ महंगी होने का सवाल ही नहीं है। तो प्राइस तो जो है वो सेम रहा, लेकिन क्वांटिटी क्योंकि सप्लाई बढ़ी है तो क्वांटिटी बढ़ेगी बढ़ेगी, ठीक है। अब अगर यही चीज़ मैं आपको ये बताऊं कि दोनों कम हो जाएं, ठीक है, तो कैसा फ़र्क आएगा, वो भी इक्वल अमाउंट से। तो हमें ग्राफ जो है वो <laughs> बनाने आने चाहिए, ठीक है। अभी देखो आसान सा कंसेप्ट है, ये डिमांड कर्व है, ये सप्लाई कर्व है, ये हमारी क्वांटिटी है, ये हमारा प्राइस है। दोनों कम हो रहे हैं तो भैया इधर को हम इसको शिफ्ट कर देंगे, new will be D one D one, और दोनों इक्वल मात्रा से हो रहे हैं तो ये भी इधर को लेकिन इक्वल अमाउंट से, ठीक है, एस वन एस वन। अब आप देखोगे ये इसको यहीं कट कर रहा है तो प्राइस मीन्स कांस्टेंट रहेगा, बट क्योंकि सप्लाई कम हो गई है तो क्वांटिटी कम हो जाएगी, जो कि आपके क्यू से क्यू वन शिफ्ट हो जाएगा। तो अगर आप जो चेंजेस हैं, जैसे कि ये वाला था, ये था, अगर आप सही लेते हो तो आपका ग्राफ एकदम सही चीज़ शो करेगा। अब अगर मैं गाइस ये कहती हूँ कि डिमांड कम हो रही है 100 यूनिट से, लेकिन सप्लाई कम हो रही है सिर्फ 20 यूनिट से, तो यानी कि डिमांड में जो चेंज है वो बहुत ज़्यादा का है और सप्लाई में कम का है, तो कैसे शो करेंगे? देखो, तो हमें नॉर्मल कर्व बनाना है, ठीक है। आपको दो लाइनें खींचनी है ऐसे करके, डी डी और एस एस। ये आपकी क्वांटिटी हुई, ये आपका प्राइस हुआ और ये आपका इक्विलिब्रियम है। अब आपकी डिमांड कम हो रही है, ठीक है, जो कि ज़्यादा से कम हो रही है, तो डिमांड को कम करेंगे बट ज़्यादा गैप रख देंगे, तो new curve will be D one D one. देख रहे हो मैंने कितना गैप रखा है इसके बीच में, और सप्लाई भी कम हो रही है लेकिन 20 यूनिट से, तो सप्लाई को बीच का गैप मैंने कम रखा, एस वन एस वन। अब देखो इसके बीच का गैप कम रखा जबकि डिमांड बहुत ज़्यादा से कम करी है, सप्लाई कम से कम करी है। अब ये दोनों कर्व एक दूसरे को यहाँ कट करते हैं, ठीक है। तो डिमांड बहुत ज़्यादा से कम हुई है, इट मीन्स प्राइस डाउन चले गए, और सप्लाई भी कम हुई है, इट मीन्स क्वांटिटी भी कम हो गई, तो क्यू से क्यू वन आ गई। तो अगर आप ये कंसेप्ट समझ लोगे, कौन सा कंसेप्ट कि आपका डिमांड या सप्लाई आपको सिर्फ बढ़ना या कम होना दिखाना है, ठीक है। अगर वो ये कहते हैं ज़्यादा मात्रा, तो उस ग्राफ में ज़्यादा का चेंज दिखा दो। लेट करो सप्लाई ऐसे था, ज़्यादा मात्रा का मतलब होगा मुझे गैप ज़्यादा का दिखाना है, कम मात्रा का मतलब होगा मुझे कम का दिखाना है, और अगर वो इक्वल बोलेंगे तो इक्वल का दिखाना है, डिमांड में भी सप्लाई में भी। तो आप इसमें जो जितने भी केसेस है आसानी से सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अब मैं आपके सामने एक, अगर आप लोग कॉपी पेंसिल लेके बैठे हो तो मैं आपके सामने एक क्वेश्चन रखती हूँ कि आपको डिमांड बढ़ती हुई दिखानी है, सप्लाई कम होती हुई दिखानी है, और इसमें सप्लाई जो कम हो रही है वो बहुत ज़्यादा मात्रा से कम हो रही है, तो देखो कैसे ग्राफ बनेगा, आप भी बनाओ अपनी कॉपी में, मैं भी बना रही हूँ। देखो नॉर्मल मैंने डी डी खींचा, एस एस खींचा, ये मेरी क्वांटिटी और ये प्राइस और ये इक्विलिब्रियम पॉइंट। डिमांड जो है वो बढ़ रही है, ठीक है, लेकिन बढ़ते हुए तो मतलब बोले तो राइट वर्ड शिफ्ट होना है, D one D one. Supply कम हो रही है लेकिन ज़्यादा मात्रा से, तो यानी कि उसके बीच का गैप जो है इससे मेरे को ज़्यादा रखना है, तो सप्लाई के बीच का गैप मैंने लेट करो ज़्यादा रख लिया। देख रहे हो डिमांड के बीच में कम गैप रखा है और सप्लाई में ज़्यादा रखा है, एस वन एस वन। अब आपको ये देखना है ये एक दूसरे को कहाँ कट कर रहे हैं, यहाँ पर। अब यहाँ पर प्राइस पी वन हो गया और क्वांटिटी will be Q one. तो आपको पता है जब मार्केट में सप्लाई कम हो जाएगी तो क्वांटिटी तो कम होनी है, और सप्लाई कम हो गई और डिमांड ज़्यादा हो गई तो ऑफकोर्स प्राइजेस बढ़ने हैं, तो प्राइस पी से पी वन चला जाएगा, ठीक है, जो कि आपके नॉर्मल केसेस में चाहे आप जूते, चप्पल, टमाटर, आलू, गोभी कुछ भी ले लो, यही इफेक्ट आते हैं, सब में डिमांड एंड सप्लाई का ही इफेक्ट आता है। तो I hope आपको ये केसेस समझ आए होंगे। प्लीज़ अपनी कॉपी में एक बार ज़रूर प्रैक्टिस करना। अब हम करेंगे guys special cases. Special cases क्या होते हैं? देखो स्पेशल केसेस होते हैं कि हमारी डिमांड या सप्लाई में चेंज आए, बट हमारा जो सप्लाई या डिमांड जो है वो इलास्टिक या इनइलास्टिक हो। तो देखो इलास्टिक कर्व कौन सा होता है? इलास्टिक कर्व होता है जो पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है, जिसमें अगर मैं डिमांड को देखूँ, डिमांड इलास्टिक है मतलब थोड़ा सा चेंज आने में डिमांड में बहुत फर्क आता है, मतलब प्राइस में थोड़ा सा चेंज आने में डिमांड में बहुत ज़्यादा कर्व आता है, तो इसलिए ये curve parallel to X axis horizontal form में होता है। लेकिन इनइलास्टिक किसे कहते हैं? जब आपका कर्व को प्राइस का कोई भी इफेक्ट नहीं होता, यानी कि अगर आप 100 यूनिट बेच रहे हो तो प्राइजेस कुछ भी रहे आपकी डिमांड में कोई फर्क नहीं आता। ऐसा कौन सी, ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है गाइस, प्राइस कुछ भी रहे लेकिन डिमांड जितनी है उतनी ही रहेगी। जैसे नमक, प्राइस चाहे चालीस रुपये हो, सौ रुपये हो, आप नमक ज़्यादा खरीद के कुछ नहीं करते, आप ज़्यादा नमक तो सब्जी में डालने नहीं लग जाओगे। तो प्राइस जो होता है डिमांड, अ, नमक का आपका इनइलास्टिक होता है, यानी कि उसकी डिमांड पे कोई फर्क नहीं आता भले ही उसके प्राइसेस बढ़े या कम हो, ठीक है। तो ये हो गया इलास्टिक, ये हो गया आपका इनइलास्टिक डिमांड का। अब ऐसे केस में अगर हमारे सप्लाई में चेंज आए, बहुत आसान है, सप्लाई कर्व हमारा ऐसा होता है, इतनी नॉलेज अब हम ले चुके हैं। अब अगर सप्लाई बढ़ जाए, कर्व इधर शिफ्ट कर दो, S one S one, supply कम हो जाए, कर्व इधर शिफ्ट कर दो, एस टू एस टू। तो अब आप देखो वो डी को कहाँ कट कर रहा है, पहले वो यहाँ कट कर रहा था तो क्यू क्वांटिटी, अब एस वन के थ्रू क्वांटिटी सप्लाई बढ़ गई, क्वांटिटी बढ़ गई, सप्लाई कम हो गई, क्वांटिटी कम हो गई, बट प्राइस सेम रहा। यहाँ पर अगर हम दिखाएं गाइस, पहले हमारा एस था, ये हमारा प्राइस था, ठीक है, ये हमारी क्वांटिटी थी। अब अगर Supply बढ़ गई एस वन एस वन, तो क्वांटिटी सेम रही बट प्राइजेस क्या होंगे, डाउन चले जाएंगे, क्योंकि क्वांटिटी में कोई फर्क नहीं आ रहा, कोई ज़्यादा नहीं खरीद रहा, तो चीज़ें सस्ती हो जाएंगी। लेकिन अगर वही Supply कम हो जाए, मार्केट में नमक आना बंद हो जाए, क्या होगा, प्राइजेस बढ़ जाएंगे बट क्वांटिटी उतनी की उतनी ही रहेगी, ठीक है। तो यानी कि डिमांड जो है वो उतनी की उतनी रहेगी, Supply कम हो जाएगी तो चीज़ें महंगी हो जाती है, इसलिए ये कर्व यहाँ आ गया। तो ये हमारा स्पेशल केस था जिसमें हमें इलास्टिक और इनइलास्टिक दिखाना था। Supply कर्व आपको पता ही था, तो आप नॉर्मली चेंजेस शो कर सकते हो इसमें। अब इसी वे में, सेम वे में गाइस हमारा डिमांड कर्व दिखाया जाता है। डिमांड में भी सेम कर्व बनता है, ओ, आ, हाँ मतलब डिमांड में सेम कर्व बनेगा। Supply अगर हमारी इलास्टिक रहेगी तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस जो कि डिमांड में थी, अगर इनइलास्टिक रहेगी और वर्टिकल रहेगी किसके, वाई एक्सिस के, ये हमारा Supply है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। तो ये इनइलास्टिक के केस में है और ये इलास्टिक के केस में है, perfectly elastic and perfectly inelastic. अब ऐसे केस में अगर डिमांड में फर्क आए तो आपको पता है डिमांड कर्व ऐसा होता है, बढ़ेगा तो राइटवर्ड शिफ्ट होगा, कम होगा तो लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा। पहले इतनी क्वांटिटी थी, अभी क्वांटिटी इतनी हो जाएगी और इसके बाद Q1 Q2, जबकि प्राइस वही रहा, ठीक है। डिमांड में फर्क आया, डिमांड में फर्क आया यानी कि लोग कम खरीद रहे हैं। अब इसी तरीके से अगर डिमांड बढ़ जाए तो चीज़ें D1 कर्व इधर शिफ्ट हो जाएगा और प्राइजेस महंगे हो जाएंगे क्योंकि Supply जो है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। इसके बाद अगर हमारा D2 D2, इसने इसको यहाँ कट किया, इट मीन्स प्राइजेस डाउन चले जाएंगे, जबकि इक्विलिब्रियम प्राइस P था। कम डिमांड होने पर, डिमांड बढ़ने पर चीज़ें महंगी हो गई, डिमांड कम होने पर चीज़ें सस्ती हो गई, दाम गिर गए। तो आपको मेनली इस कंसेप्ट को समझने के लिए इलास्टिक कर्व जो कि पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है और इनइलास्टिक जो कि एक वर्टिकल लाइन होती है, उसमें चेंजेस दिखाने होते हैं। डिमांड का होगा तो डिमांड कर्व बनना चाहिए, डिमांड कर्व, ठीक है, और अगर Supply का होगा तो Supply कर्व। तो इस तरीके से आप ये सारी चीज़ें आराम से सॉल्व कर सकते हो। आई होप गाइज आपको ये पार्ट क्लियर हुआ होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.